साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टूडेंट हेल्प में। बात करेंगे यूपी forest guard भर्ती के बारे में। यूपी forest guard भर्ती की मेडिकल तिथि साथियों जारी हो चुकी है। अब आपके मेडिकल कर, करवाए जाएंगे। तो मेडिकल में अगर आप लोग जा रहे हो तो मेडिकल में क्या-क्या चीज़ें चेक की जाएंगी और आपको कौन-कौन सी चीज़ें बनवा के लेके जाना है घर से, जिससे आपको मेडिकल में साथियों बाहर न किया जाए, और किन सावधानियों से बचना है जिससे आपको मेडिकल में अनफिट न किया जाए। तो सभी चीज़ें आपको साथियों इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको यूपी forest guard से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो तुरंत ही आप तक पहुंच जाए। तो जैसे आप लोगों को पता होगा कि मालूम हो गया होगा पहले से कि यूपी forest guard की जो मेडिकल तिथि है वो ग्यारह दिसंबर, ग्यारह दिसंबर से तेईस दिसंबर तक चलेगी। ग्यारह तारीख से अगले महीने दिसंबर में और तेईस तारीख तक चलेगी। इसमें कुछ छुट्टियां भी रहेंगी, संडे पड़ेगा, तो ये सब कुछ दिन मतलब कि चलेगा। तो ये तो डेट है साथियों, आपको ग्यारह से तेईस तारीख तक मेडिकल। लेकिन जब आप लोग मेडिकल में जाओगे तो आपको कौन-कौन सी, सी चीज़ें बनवा के लेके जाना, ये चीज़ पहले समझो। तो एक्सरे का जो चेस्ट है, मतलब कि एक्सरे चेस्ट, मतलब कि जो आपके छाती का एक्सरे है उसको आपको करवा के लेके जाना। अभी मैं बताऊंगा कि इन सभी चीज़ों को कहाँ से बनवाना है और फ्री में कैसे बनवाना है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। यूरिन रिपोर्ट लेके जाना, मतलब कि पेशाब का अपना चेक लेके जाना है। ईसीजी जो रिपोर्ट, रिपोर्ट होती है उसको बनवा के ले जाना है, और सीबीसी जो रिपोर्ट होती है उसको बनवा के ले जाना है, और चश्मा नेत्र परीक्षण रिपोर्ट, अगर आप लोग चश्मा लगाते हो तो आपको इसको बनवा के लेके ही जाना है। तो अब ये चीज़ें जो हैं वो बनेगी कहाँ? तो अब यहाँ पे काफ़ी बच्चों के सवाल ये भी होंगे कि सर हमारे फ्लैट फुट है या तो नौकनी है तो कैसे होगा। तो ये सभी चीज़ आप लोग जो आपका मतलब कि सरकारी अस्पताल है, जो तकरीबन तो जो आपके करीब में सरकारी अस्पताल है, वहाँ से इन सभी चीज़ों आप लोग बनवा सकते हैं एक रुपये में मात्र मात्र तो एक रुपये में ये सभी चीज़ें बन जाए बन जाएगी। आपका चेस्ट का एक्सरे भी एक रुपये में हो जाएगा और तुरंत निकाल के दे देंगे, और यूरिन का मतलब कि टेस्ट भी वो लोग रिपोर्ट निकाल के दे देंगे लगातार, और उसके बाद ईसीजी उसको भी तुरंत निकाल के दे देंगे, और सीबीसी भी निकाल के दे देंगे, और चश्मा अगर आप लोग लगाते हो, चश्मा का जो नेत्र परीक्षण होगा उसकी भी रिपोर्ट आपको तुरंत दे दी जाएगी। ये चीज़ें आपको बनवा लेना है सरकारी अस्पताल से, अपने जो भी आपके करीब हो सरकारी अस्पताल। अगर आप लोग ये चीज़ें बनवाओगे, मतलब कि किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में बनवाओगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाएंगी। ये लगभग आपका पन-, लगभग आठ से दस हज़ार रुपये खर्चा हो जाएगा। तो आप लोग खर्चा मत करना, जाके तो यहीं पे आपका मतलब कि मेडिकल होना है, यहीं से रिपोर्ट बनवा लेना। अब रिपोर्ट जो है वो कितने दिन पुरानी होनी चाहिए, तो जो आप लोग रिपोर्ट लेके जाओगे वो लगभग सतो पंद्रह दिन पुरानी होनी चाहिए। ये सतो नोटिस में साफ-साफ लिखा है, आप लोग नोटिस पढ़ लेना। पंद्रह दिन मतलब कि पुरानी होनी चाहिए। जैसे अगर आप किसी का तेईस तारीख को है मेडिकल, तो तेईस तारीख से सात दिन पहले अपना सभी चीज़ें डॉक्यूमेंट बनवा के रख लेना और तेईस तारीख को जाकर साथ वो दिखा देना। उसके बाद और ये मंडल वाइज होगा, ठीक है। जैसे यूपी में अठारह मंडल है तो अठारह मंडल वाइज आपका जो मतलब कि करवाया जाएगा, तो आपके ही ज़िले में होगा। आप लोग घबराना नहीं है, बस आपको अपना जो कान है, अपने दांत हैं, अपने बाल, ये बाल वगैरह, ये सभी चीज़ें एकदम से क्लीन शेप करके जाना है आपको। वहाँ पे मेडिकल में चाहते हो, कोई आर्मी का मेडिकल थोड़ी है वहाँ पे आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नॉर्मली होगा, बस इन्हीं चीज़ों को चेक किया जाएगा। आपको घबराना नहीं है, आप लोग मेडिकल में पास हो जाओगे। तो साथियों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप लोग नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको यूपी forest guard से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो तुरंत आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।